अगर आपके पास कोई भी Bluetooth का डिवाइस हो, Bluetooth Headphone या Speaker कुछ भी हो, जिसको आप अपना कंप्यूटर या laptop में कनेक्ट करना चाहते हो मगर कनेक्ट नहीं हो रहा है या फिर शो नहीं कर रहा है डिवाइस, आपकी जो Bluetooth डिवाइस वो अपना कंप्यूटर या laptop पर शो नहीं कर रहा है, तो इसका जो प्रॉब्लम है इसको मैं सॉल्व करके दिखाऊंगा तीन तरीके से। तीनों में से कोई एक तरीका आपके हंड्रेड परसेंट काम में आएगा, तीनों में से एक तरीका आपके हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा। इसके लिए आपको कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना नहीं पड़ेगा। मेरे पास Bluetooth Speaker है, एक Bluetooth Headphone है और मेरा फ़ोन का जो Bluetooth है वो भी ऑन है, मगर तीनों में से कोई भी एक यहाँ पर डिवाइस यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। आप देख सकते हो तीनों में से कोई भी एक डिवाइस यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। तो ये जो प्रॉब्लम है इसको किस तरीके से आप सॉल्व करेंगे ये मैं आपको दिखाऊंगा तीनों तरीके से। यहाँ पर आपको मिल जाएगा मोर Bluetooth ऑप्शन, इसके ऊपर आपको एक बार क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने एक नया छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको मिल जाएगा हार्डवेयर। इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करोगे फिर से दूसरा पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Bluetooth, इसके ऊपर आपको एक बार क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो ड्राइवर ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो ड्राइवर अपडेट है ना, ये ऑप्शन अगर आपकी ऑन है तो आप इसको क्लिक करके ड्राइवर को आप अपडेट कर लेना, तो आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद अपना कंप्यूटर को आप एक बार दोबारा रिस्टार्ट कर लेना तो ठीक हो जाएगा आपकी प्रॉब्लम। इस तरीके से अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है तो दूसरी तरीका है, आपको दिस pc के ऊपर क्लिक करना होगा। यहाँ पर मिल जाएगा मैनेजर, मैनेजर के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा डिवाइस मैनेजर। इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको मिल जाएगा Bluetooth और Bluetooth के अंदर मिल जाएगा Bluetooth device. इसके ऊपर आपको एक बार राइट क्लिक करना होगा, फिर मिल जाएगा आपको अपडेट ड्राइव, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। फिर आप यहाँ आपको जो पहले वाला ऑप्शन है search ऑटोमेटिकली, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा तो आपकी ऑटोमेटिकली जो है ड्राइवर जो है इंस्टॉल हो जाएगा। और इसके लिए आपको इंटरनेट कनेक्शन होना, आपके कंप्यूटर पर इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है, तो इसको चेक कर लेना आप। और जैसे ऑटोमेटिकली जो अपडेट हो जाएगा तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि आपकी जो है ड्राइवर अपडेट हो गया है, सक्सेसफुल अपडेट हो गया है, ठीक है। तो मेरे केस में मेरा पहले से ही अपडेट है तो यहाँ पर ऑलरेडी इंस्टॉल दिखा रहा है, आपके सक्सेसफुल मैसेज आएगा। इसके बाद अपना कंप्यूटर को एक बार रिस्टार्ट करना। दोनों तरीका को ट्राई करने के बाद भी अगर आपकी Bluetooth problem solv नहीं हुआ है तो मैं आपको बताऊंगा तीसरा तरीका, जिससे आपके कंप्यूटर पर जो Bluetooth की प्रॉब्लम है वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। Bluetooth Software का प्रॉब्लम है तो हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी इस तरीके से। तो इसके लिए सबसे पहले आपको search करना पड़ेगा यहाँ पर विंडोज़ अपडेट। search करने के बाद इस तरीके से एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे देखने को मिलेगा व्यू अपडेट, यहाँ पर देखने को मिलेगा। इस, इसके ऊपर आपको एक बार क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा।
कुछ इस तरीके से आपको एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ड्राइवर अपडेट जो है, इस ऑप्शन के ऊपर आपको एक बार क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद फिर से आपके पास कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर जो जो आपकी कंप्यूटर पर अपडेट नहीं है तो यहाँ पर शो सारे जो शो हो जाएगा। तो यहाँ पर मेरा कंप्यूटर पर जो जो अपडेट नहीं है वो सारे यहाँ पर ऑप्शन दिखा रहा है। ये, ये जितना भी दिखा रहा है सारे मेरा कंप्यूटर पर अपडेट नहीं किया है मैंने इन सभी चीज़ों को। तो यहाँ पर अगर आपकी Bluetooth ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर, जैसे कि मेरा जो जितना भी दिखा रहा है इस तरीके से आपको यहाँ पर Bluetooth ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके ऊपर आपको एक बार एक टिक देना पड़ेगा। टिक देने के बाद नीचे आपको डाउनलोड ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, डाउनलोड एंड इंस्टॉल, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना होगा। अगर आपके Bluetooth जो ऑप्शन दिखेगा उसको उसको टिक मार्क देने के बाद फिर यहाँ पर डाउनलोड एंड इंस्टॉल के ऊपर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जिसका डाउनलोड प्रोसेस है स्टार्ट हो जाएगा। डाउनलोड जो है हंड्रेड परसेंट यहाँ पर जो कंप्लीट होने के बाद आपकी जो इंस्टॉलिंग प्रोसेस शुरू हो जाएगा। शुरू होने के बाद कुछ थोड़ा सा टाइम लेगा इस, इसके लिए। आपकी इंटरनेट कनेक्शन जो है होना बहुत ही ज़रूरी है, तो इंटरनेट कनेक्शन को आप चेक कर लेना। तो यहाँ पर डाउनलोड हो हो जाने के बाद इंस्टॉल होगा। इंस्टॉल होने के बाद जो है ये ऑप्शन यहाँ से हट जाएगा। फिर अपना कंप्यूटर को आप दोबारा रजिस्टर्ड कर लेना। रजिस्टर्ड करने के बाद आपकी जो Bluetooth का प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। कुछ देर पहले भी मेरा यहाँ पर कोई भी Bluetooth डिवाइस शो नहीं हो रहा था, अभी देख लो यहाँ पर मेरा Bluetooth डिवाइस शो होना स्टार्ट हो गया है। तो अभी इसके ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा तो ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ पर डन ऑप्शन के ऊपर मैं क्लिक कर दूंगा तो ये कनेक्ट सक्सेसफुली हो जाएगा। अगर आपकी Bluetooth का सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम है तो आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। आप लोग अपना कीमती टाइम बर्बाद करके मेरी इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत ही बहुत ही धन्यवाद।